उत्राखंड में हर साल की तरह इस बार भी देश के कोने कोने से शद्धालू चार धाम यात्रा के लिए पहुँच रहे हैं केदानात और बदरीनात में बारेश शुड़ू होते ही शद्धालू की संख्या कम हो जाती थी लेकिन इस साल भारी मात्रा में शद्धालू चार धामों के दर्शन करने आ रहे हैं वही बदरीनात और केदानात मंदिर के अध्यक्ष अजेनर अजय का कहना है कि अब तक 25 लाग शद्धालू दर्शन के लिए पहुँच चुके हैं यहां हर दिन करीब 4-5 हजार तक शद्धालू दर्शन के लिए पहुँच रहे हैं उन्होंने बताया कि प्रदेश सरकार और उत्राखन के मुख्य मंत्री शद्धालू की सुभिदा का ध्यान रख रहे हैं वही यलो अलट करते चलते लगतार मॉनिटरिंग की जा रही है देरादून से अवनेश कुपता की रिपोर्ट यह सर्वबिदित है कि इस बर्स बारी संक्या में सरदालू चारो धामों में उम्ड़े हैं और यह रिकॉर्ड संक्या है और आज तक उम्मीद है कि 25 लाग की संक्या पार कर जाएगी सरदालू की और जैसा कि जून महा के अन्त तक यात्रा काफी धीमी हो जाती थी बर्साथ के कारण से भी और बच्चों के स्कूल खुलने की तैयारियों को ले करके भी तो लेकिन इस वर्स फिर भी जो बदरिनाजी और केदारनाजी में प्रती दिन लगवर 5-6 हजार के आसपास यात्री ओस्तन अब भी आ रहे हैं